संबंध बोधक मेरे घर के पास मंदिर है, बंदर चट के उपर बैठा है, मेज के नीचे बिल्ली बैठी है, मेरे घर के सामने बगीचा है, डॉक्टर मरीज के निकट है, कुर्सी के नीचे बैग है इन वाक्यों में के पास के उपर के नीचे के सामने के लिए शब्द घर, बंदर, मेज, घर, डॉक्टर तथा कुर्सी शब्दों के बाद आए है, वस्तुता घर, बंदर, मेज, डॉक्टर, कुर्सी, संग्या शब्द है, के पास, के उपर, के नीचे, के सामने, के निकट अन्य शब्दों के साथ प्रकत किया है。 अतह ऐसे शब्द संबंध बोधक कहलाते हैं. जो अव्य संग्या या सर्वनाम के साथ जुड़कर उनका संबंध वाक्य के दूसरे शब्दों से बताते हैं, उन्हें संबंद बोधक कहा जाता है. 1. संबंद बोधक के भेद प्रयोग के अनुसार संबंद बूधक के भेद प्रयोग की दृष्टी से संबंद बूधकों के दो वर्ग बनाये जा सकते हैं विभक्ती सहित जैसे के जमा पास के पास से जमा पहले से पहले आधी विभक्ती रहेत जैसे तक पहले पीछे समेत आधी अर्थ के अनुसार संबंद बोधक के भेद कालवा चक के पस्चात के पहले के बाद के उपरांत आदी स्थानवा चक के निकट के यहां के भीतर के उपर के सामने के आगे के पीछे आदी दिशावा चक की तरफ के पार की ओर के आसपास के चारों ओर आदी साधनवाचक के माध्यम के हाथ के सहारे के आसपास के चारों ओर आदी समतावाचक की भांती के तुल्य की तरह के सामने के अनुसार के सद्रिश्य आदी हेतुवाचक के लिये के कारण के वास्ते के निमित के सिवा की खातिर आदी तुलनात्मक की अपेक्षा की तुलना में के आगे के सामने के जैसा आधी सहचर वाचक के संग के साथ के मात्र के सहचर के समेत आधी विरोध वाचक के प्रतिकूल के विरुध के उल्टे आधी संगरह वाचक के समेत के भर के तक आधी कई कालवाचक और स्थानवाचक अवयाय संबंद बोधक और क्रिया विशेशन दोनों ही होते हैं जब उनका प्रयोग संग्या अत्वा सर्वनाम के साथ होता है तब वे संबंद बोधक अवयाय होते हैं किन्तु जब वे क्रिया की विशेशता बताते हैं, तब क्रिया विशेशन होते हैं। खंड कर, खंड कर, क्रिया विशेशन, संबंध बोधक, वह अंदर बैठा है, कमरे के अंदर कोई छिपा है, वह बाद में आया, कमल के बाद मेरा नंबर है, सामने देखो और चलो, वह दर्वाजे के सामने बैठे है, छट के उपर बंदर बैठा है, सेब मेज के उपर रखा ह उपर युक्त खंड कर के वाक्यों में आयरंगीन शब्द अंदर, बाद, सामने तथा के उपर शब्द क्रमशह, बैठा, आया, देखो तथा बैठा है, क्रिया की विशेशता बता रहे हैं, अतह ये क्रिया विशेशन अव्याय हैं, लेकिन खंड कर के वाक्यों में आयरंगीन शब्द के अंदर, के बाद, के सामने, के उपर, शब्दों का प्रियोग संग्या या सर्वनाम के साथ हुआ है, अतह ये संबंद बोधक अव्याय हैं, इस तरह से हम देखते हैं कि यदि अव्याय शब्द क्रिया की विशेशता बत आते हैं, समुच्य बोधक तुम पढ़ो या सोजाओ, पिता जी और प्रणाव बाते कर रहे हैं, उपर युक्त वाक्यों में या तथा और शब्द दो शब्दों या दो वाक्यांश्यों को मिला रहे हैं, वस्तुतह ये मिलाने या जूरने वाले शब्द योजक या या दो वाक्यों को जोडने वाले शब्द समुच्य बोधक अत्वा योजक कहलाते हैं, समुच्य बोधक अवय के कारिय, दो सरल वाक्यों को जोडने का कारिय, अजीत पढ़ा और सो गया, नीता आई और सो गई, विकल्प बताने का कारिय, तुम पढ़ो या सो जाओ, नाम, अर्थ या कारण बताने का कारिय, खेत सूख गए क्योंकि वर्षा नहीं हुई, मा बिमार थी, इसलिए मुझे जाना पड़ा, विरोध करना, मैं खेलना चाह रहा था, लेकिन चोट लगी थी, वह पढ़ने पहुँचा, लेकिन स्कूल बंद था. समुच्य बोधक के भेद समानाधी करन समुच्य बोधक का वाक्यों में प्रियोग, तुम्हें अपनी सब्वेता और संस्कृती का ध्यान रखना चाहिए, आपने चाय पी है या खाना खाया है, लव और कुष शुरीराम के पुत्र थे, आप शानती से बैठिये या यहां से चले जाएए. समानाधी करन समुच्य बोधक के भेद और ना कॉफी, वह पढ़ता भी है तथा एक ओफिस में नौकरी भी करता है, इन वाक्यों में प्रियुक्त और तथा शब्द सैयोजक समानाधी करन समुच्य बोधक हैं, विकल्प सूचक ऐसे शब्द जो दो या दो से अधिक शब्दों, वाक्यांश्यों या उपवाक्य में विकल्प प्रकट करते हैं, उन्हें विकल्प सूचक कहा जाता है, जैसे श्रेया अथवा अंचु में से किसी को भेजो, तुम पढ़ने बैठो अथवा सोजाओ, इन वाक्यों में प्रियुक्त अथवा विकल्प सूचक समानाधी करन समुच्य बोधक है, विरोध जो अवय शब्द दो कत्नों में से प्रत्थम का विरोध या निशेद प्रकट करते हैं, वे विरोध सूचक कहलाते हैं, जैसे उसने मुझे बुलाया है, लेकिन मैं नहीं जाओंगा, दिव्या आना चाहती थी, किन्तु राधा ने उसे मना कर दिया, इन वाक्यों में प्र वाक्य के परिणाम की ओर संकेत करता है, उसे परिणाम सूचक कहा जाता है, जैसे परिश्रम करो, अन्यथा फेल हो जाओगे, राजेश चोरी करते पकड़ा गया, फलतह लोगों ने उसे पीटा, वह देर से आया, इसलिए अध्यापक ने उसे नाठा, उपरियुक्त वाक् समानाधी करण समुच्य बोधक है, व्याधी करण समुच्य बोधक अव्याई दो ऐसे उपवाक्यों को चोड़ने का काम करते हैं, जिनमें एक प्रधान या मुख्य उपवाक्य होता है, तथा दूसरा आश्रित उपवाक्य होता है, व्याधी करण समुच्य बोधक के व्याधी करण समुच्य बोधक अवयाय चार प्रकार के होते हैं कारण बोधक, संकेत बोधक, स्वरूप बोधक, उद्देश्य बोधक, कारण बोधक जिन समुच्य बोधक शब्दों द्वारा वाक्य के कार्य कारण का बोधो उन्हें कारण बोधक अवयाय कहा जाता है जैसे परिश्रम करने के कारण वह कक्षा में प्रथम आता है मेहनत करो ताकि सफल हो सको बुखार था इसलिए स्कूल नहीं जा सका सब चले गए क्योंकि समय समाप्त हो गया इन वाक्यों में प्रियुक्त कारण ताकि इसलिए तथा क्योंकि ऐसे समुच्य बोधक है जिनके द्वारा कार्य कारण का बोध हो रहा है इसलिए ये सभी कारण बोधक है संकेत बोधक जिस अवयाय से वाक्य में संकेत या शर्थ प्रकट हो, वे संकेत बोधक अवयाय कहलाते हैं, जैसे यदि तुम आते तो मैं भी चलता, यदि रवी आता तो सुमन जाती, यद्यपी वह धनी है, तथा पी महत कंजूस है, यद्यपी वह निर्धन है, तथा पी इमानदार है, वाक्यांच का भाव स्पष्ट करने के लिए किया जाता है, वे स्वरूप बोधक अवयाय कहलाते हैं, जैसे ऐसा लग रहा था मानो बादल बरसने वाले हैं, वह जय चंद है, अर्थात देश द्रोही है, सभी जानते है कि चोरी दीनु ने ही की है, वह हमेशा सच बोलता है मानो सत्यवादी हरिश चंद्र हो, इन वाक्यों में मानो अर्थात तथा की का प्रियोग, पहले वाक्यों को स्पष्ट करने के लिए किया गया है, अता ये चारो स्वरूप बोधक हैं, उद्देश बोधक, जो अवयाय दो उपवाक्यों को जोड कर उनका उद्देश तेजी से चलो जिस से बस मिल सके इन वाक्यों में प्रियोक्त जिस से तथा ताकी, शब्दों ध्वारा उद्देश स्पष्ट हो रहा है, अता हे उद्देश बोधक शब्द हैं, अ